प्रज्ञा ग्रंथ से आज का पहला पाठ। मैंने प्रार्थना की है और मुझे विवेक मिला, मैंने विनती की है और प्रज्ञा का आत्मा मुझ पर उतरा। मैंने उसे राजदंड और सिंहासन से ज्यादा पसंद किया और उसकी तुलना में धन दौलत को कुछ नहीं समझा। मैंने उसकी तुलना अमूल्य रत्न से भी नहीं करना चाहा, क्योंकि उसके सामने पृथ्वी का समस्त सोना मुट्ठी भर बालू के सदृश है और उसके सामने चांदी कीच ही समझी जाएगी। मैंने उसे स्वास्थ्य और सौंदर्य से अधिक प्यार किया और ज्योति की अपेक्षा उसे ज्यादा पसंद किया, क्योंकि उसकी दीप्ति कभी नहीं बुझती। मुझे उसके साथ साथ सब उत्तम वस्तुएं मिल गई और उसके हाथों से अपार धन संपत्ति। यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद।
दूसरा पाठ। ईश्वर का वचन हमें नया जीवन प्रदान करता है। हम उसे स्वीकार करें और उसके निर्देशों पर चलते रहें, तब हम ईश्वर से, जो सब कुछ जानता है, नहीं डरेंगे और भरोसे के साथ उसे अपने जीवन का लेखा दे सकेंगे। इब्रानियों के नाम संत पौलुस का पत्र, अध्याय चार, पद संख्याएं बारह से तेरह तक। पाठ का मूल वाक्य है, ईश्वर का वचन हमारे मन के भावों और विचारों को प्रकट करता है। ईश्वर का वचन जीवंत, सशक्त और किसी भी दुधारी तलवार से तेज है। वह हमारी आत्मा के अंतरतम तक पहुंच जाता है और हमारे मन के भावों तथा विचारों को प्रकट करता है। ईश्वर से कुछ भी छिपा हुआ नहीं है। उसकी आंखों के सामने सब कुछ निरावरण और खुला है। उसी को हमें लेखा देना पड़ेगा। यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद।
प्रभु आप लोगों के साथ हो और आपकी आत्मा के साथ। संत मार्कुस के अनुसार आज का पवित्र सुसमाचार। हे प्रभु तेरी Mahima हो। अध्याय दस, वाक्यांश सत्रह से तीस तक।
यीशु प्रस्थान कर ही रहे थे कि एक मनुष्य दौड़ता हुआ आया और उसके सामने घुटने टेक कर उसने यह पूछा, भले गुरु, अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? यीशु ने उससे कहा, मुझे भला क्यों कहते हो? ईश्वर को छोड़कर और कोई भला नहीं है। तुम आज्ञाओं को जानते हो, हत्या मत करो, व्यभिचार मत करो, चोरी मत करो, झूठी गवाही मत दो, किसी को मत ठगो, अपने माता पिता का आदर करो। उसने उत्तर दिया, गुरुवर, इन सब का पालन तो मैं अपने बचपन से करता आया हूँ। यीशु ने उसे ध्यानपूर्वक देखा और उनके हृदय में प्रेम उमड़ आया। उन्होंने उससे कहा, तुम में एक बात की कमी है। जाओ, अपना सब कुछ बेचकर गरीबों को दे दो और स्वर्ग में तुम्हारे लिए पूंजी रखी रही होगी। तब आकर मेरा अनुसरण करो। यह सुनकर उसका चेहरा उतर गया और वह बहुत उदास होकर चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था। यीशु ने चारों ओर दृष्टि दौड़ाई और अपने शिष्यों से कहा, धनियों के लिए ईश्वर के राज्य में प्रवेश करना कितना कठिन होगा। शिष्य यह बात सुनकर चकित रह गए। यीशु ने उनसे फिर कहा, बच्चों, ईश्वर के राज्य में प्रवेश करना कितना कठिन है। सुई के नाके से होकर ऊंट का निकलना अधिक सहज है, किंतु धनी का ईश्वर के राज्य में प्रवेश करना कठिन है। शिष्य और भी विस्मित हो गए और आपस में कहने लगे, तो फिर कौन बच सकता है? उन्हें स्थिर दृष्टि से देखते हुए यीशु ने कहा, मनुष्यों के लिए तो यह असंभव है, ईश्वर के लिए नहीं, क्योंकि ईश्वर के लिए सब कुछ संभव है। तब पेतरुस ने कहा, देखिए, हम लोग अपना सब कुछ छोड़कर आपके अनुयायी बन गए हैं। यीशु ने कहा, मैं तुमसे कह देता हूँ, ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सुसमाचार के लिए घर, भाई बहनों, माता पिता, बाल बच्चों अथवा खेतों को छोड़ दिया हो, और जो अब इस लोक में सौ गुना पाए, घर, भाई बहनें, माता पिता, बाल बच्चे, खेत, साथ ही साथ अत्याचार और परलोक में अनंत जीवन।
यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। हे ख्रिस्त, तेरी स्तुति हो। प्रभु यीशु ख्रिस्त में प्यारे माता पिता, भाइयों, बहनों और दोस्तों, सबको जय श्री। आज के पाठों के द्वारा प्रभु हमें एक विशेष और चुनौतीपूर्ण संदेश देना चाहते हैं, और वह यह है कि हमें अपने जीवन के लिए शारीरिक धन संपत्ति या स्वर्गीय संपत्ति को ज्यादा महत्व देना चाहिए। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इस संदर्भ में प्रभु आज अपने वचनों के द्वारा हमें बताना चाहते हैं। शारीरिक सुख शांति के लिए धन की उतनी ही आवश्यकता होती है जितनी आध्यात्मिक सुख शांति पाने के लिए हमें ईश्वर की प्राप्ति। धन मानवीय जीवन का एक ऐसा अंग है जो मानव को सुख सुविधाओं से परिपूर्ण जीवन बिताने के लिए सब कुछ प्रदान कर देता है। और यह सच है कि धन मानवीय जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। मानव की प्रवृत्ति इतनी तेज है कि वह धन की कमाई के लिए अपना संपूर्ण जीवन बिता देता है, अपना सब कुछ लुटा देता है, और इस होड़ में वह इतनी मजबूर हो जाता है कि धन को अपना गुलाम बनाने के बजाय वह खुद धन का गुलाम बन जाता है। ये सच है। हम आसपास अगर नजर दौड़ा के देखेंगे, हम विचार करेंगे तो ये सच निकलती है। जो लोग धन के गुलामी हैं, जो लोग धन के लिए दर दर भटकते हैं, उनका लक्ष्य सिर्फ धन बटोरना है। उनके जीवन को देखिए, उनका जीवन भले इस संसार में सुखमय है हो जाता है, सुंदर हो जाता है, लेकिन ये सब क्षणिक है। बस कुछ पल के लिए ये धन की सुख प्राप्त होती है, बाकी ये जीवन को बर्बाद कर देती है। जब हम धन का गुलाम बन जाते हैं, धन संपत्ति की गुलामी करने कर बैठते हैं, तो हमारे जीवन में क्या होता है?
जब हम धन संपत्ति के गुलाम बन जाते हैं तो हमारे जीवन में अधर्म का कर्म पनपने लगता है और हम इस अधर्म के कर्म को करते करते अपने जीवन को गुजार देते हैं। और इसका फल क्या होता है? जब हम अधर्म का कर्म करेंगे तो हमारा जीवन में तनाव, अशांति, चिड़चिड़ापन और पूरा जीवन अपने आप में अशांतमय हो जाता है। जो धन के पीछे भागता है ईश्वर उसे छोड़ देता है, क्योंकि हम जानते हैं जहां पर प्रभु संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या उन्नीस से इक्कीस में कहते हैं, पृथ्वी पर अपने लिए पूंजी जमा नहीं करो, जहां मोर्चा लगता है, कीड़े खाते हैं और चोर सेंध लगाकर चोरी करते हैं, क्योंकि जहां तुम्हारी पूंजी है वहीं तुम्हारा हृदय भी होगा। आज के सुसमाचार में हमने देखा प्रभु यीशु क्रिस्त धनी युवक से कहते हैं, तुम सब कुछ बेचकर गरीबों को दे दो और स्वर्ग में तुम्हारे लिए पूंजी रखी होगी, तब आकर तुम मेरा अनुसरण करो। यह सुनकर वह बहुत उदास हो जाता है, क्योंकि वह बहुत धनी था। यहाँ पर हम देखते हैं कि धनी युवक को धन संपत्ति से इतना लगाव था कि वह अपने धन का एक छोटा सा अंश भी त्यागने के लिए तैयार नहीं होता है। जब धन संपत्ति को बेचने का नौबत आती है, प्रभु उन्हें आदेश देते हैं कि तुम सब कुछ बेचकर मेरा अनुसरण करो। वह निराश हो जाता है, क्योंकि उसका मन, हृदय, पूरा जीवन उसी धन पर लगा हुआ था। और जब हम अपने जीवन में भी देखेंगे तो यही घटती है, यही चीज हमारे जीवन में भी लागू होती है। यदि हम धन के पीछे लगे रहेंगे, धन को अपना सब कुछ मानेंगे, तो हम प्रभु के प्रेम से, प्रभु की कृपा से वंचित हो जाएंगे। जैसे कि ये युवक, ये धनी युवक प्रभु से बिछड़ कर चला जाता है, निराश हो जाता है। यदि मैं सब कुछ बेच दूंगा तो मेरा जीवन बर्बाद हो जाएगा, मेरा जीवन में कुछ नहीं रह जाएगा। वह प्रभु में विश्वास नहीं कर पाता है। लेकिन एक बात उनके जीवन से हम सीख सकते हैं। वो क्या कहते हैं? मैं दस आज्ञाओं का पालन करता हूं, चोरी नहीं करता हूं, झूठी गवाही नहीं देता हूं, किसी की वस्तुओं पर लालच नहीं करता हूं, व्यभिचार नहीं करता हूं। ये सभी बातों को वह बचपन से पालन करता आ रहा था। इन सब बातों को यदि हम देखेंगे तो वह एक तरह से धर्मी व्यक्ति था, क्योंकि वह ये मूसा के दस नियमों का पालन अपने जीवन में करता था। लेकिन सिर्फ एक चीज की कमी थी, और वो क्या थी कि वह अपने जीवन से धन का जो मोह था, अपने जीवन में जो धन संपत्ति संपत्ति कमाया था, उसे त्यागने के लिए, उसे बेचने के लिए, उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता है। फलस्वरूप क्या होता है, प्रभु से दूर चला जाता है। हमारे जीवन में भी ऐसे हो सकता है। यदि हम धन को अपना प्राथमिकता देंगे, धन को अपना सब कुछ मानेंगे, तो प्रभु से बिछड़ जाएंगे। उसके अंदर अनंत जीवन पाने की लालसा थी, इसलिए वो आकर प्रभु से पूछता है, प्रभु अनंत जीवन पाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए। उसके अंदर वो लालसा थी, वो इच्छा थी कि वह अनंत जीवन प्राप्त करे, लेकिन अनंत जीवन वो उनके इच्छा में ही रह गई, उनके मन में ही रह गई, क्योंकि धन उनके सामने बाधा बनकर आ जाती है। प्यारे भाइयों एवं बहनों, हम भी इसी चिंता में अपना जीवन गुजार देते हैं, हमें कहां से धन प्राप्त होगा। हमें विश्वास करना होगा कि प्रभु ही हमें सब कुछ देता है, वही हमारे लिए सब कुछ को प्रबंध करने वाला ईश्वर है। तो हमें किस चीज की चिंता होनी चाहिए। इसलिए संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय छह वाक्यांश इकतीस में हम पढ़ते हैं, जहां प्रभु का वचन कहता है, यह कहते हुए चिंता मत करो कि हम क्या खाएं, क्या पिएं, क्या पहनें। इन सब चीजों की खोज में गैर यहूदी भी लगे रहते हैं। तुम्हारा स्वर्गिक पिता जानता है कि तुम्हें इन सब चीजों की जरूरत है। तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहो, और ये सब चीजें तुम्हें यूं ही मिल जाएगी। हमारे जीवन में हम देखते हैं कई चीजों की चिंताएं हम करते रहते हैं। हर पल हमारे जीवन में ये चिंता लगी रहती है कि अभी तो हमने किसी तरह से खाने के जुगाड़ कर लिया है, शाम का खाना कहाँ से आएगी। जो गरीब हैं ये इन सब बातों को सोचते रहते हैं, चिंतित रहते हैं। हम भी, हमारे पास भले सब कुछ है, फिर भी हम चिंता में लगे रहते हैं कि शाम का खाना कहाँ से प्राप्त होगा, क्या खाएंगे, क्या मिलेगा। यदि अच्छा खाना है तो हम और अच्छा सोचते हैं कि कहीं और अच्छा मिल जाए तो बहुत अच्छा होता, और हमारा जीवन इसी सोच में गुजरता जाता है।
देखिए आज के प्रथम पाठ में क्या कहा गया है। राजा सुलेमान जो बहुत बड़े राजा, राजा दाऊद के पुत्र, उनके पास सब कुछ था। वे धन संपत्ति पूरे राज्य में सब कुछ से संपन्न थे, लेकिन फिर भी ईश्वर उन्हें ऑफर देता है, ईश्वर उन्हें मुंह मांगा वरदान देने का वादा करता है। ये मुंह मांगा वादा राजा सुलेमान को दिया जाता है कि तुम कुछ भी मांगो मैं तुम्हें प्रदान करूंगा। और हम क्या देखते हैं, राजा सुलेमान क्या मांगता है प्रभु ईश्वर से? वह ईश्वर से विवेक मांगता है, प्रज्ञा मांगता है। विवेक और प्रज्ञा ईश्वर द्वारा प्रदत्त वो ज्ञान है, वो बुद्धि है जिससे पूरे प्रजा का, पूरे भक्तों का, पूरे साम्राज्य का न्यायपूर्वक शासन कर सके, पूरे साम्राज्य का शांतिपूर्वक राज्य कर सके। ये नहीं कि हम धन संपत्ति से ही पूरे राज्य का हम शासन करेंगे। सुलेमान का तर्क देखिए, और वह धन संपत्ति नहीं बल्कि विवेक मांगता है, प्रज्ञा मांगता है। और ईश्वर उनके इस विनम्रता पर, उनके इस नम्र हृदय पर द्रवित होकर ना सिर्फ ज्ञान, विवेक और प्रज्ञा प्रदान करता है, बल्कि उनके साथ साथ धन संपत्ति भी उन्हें प्रदान करता है। तो इसके बाद आज के प्रथम पाठ में हम सुनेंगे जहां पर कहा गया है, मैंने प्रार्थना की है और मुझे विवेक मिला, मैंने विनती की है और प्रज्ञा का आत्मा मुझ पर उतरा। मैंने उसे राजदंड और सिंहासन से ज्यादा पसंद किया और उसकी तुलना में धन दौलत को कुछ नहीं समझा। राजा सुलेमान धन दौलत को कुछ नहीं समझा, इसलिए उन्होंने विवेक के लिए प्रार्थना किया, प्रज्ञा के लिए उन्होंने प्रभु से मांग की और प्रभु ने उन्हें प्रदान किया। आगे कहता है, उसकी तुलना अमूल्य रत्न से भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसके सामने पृथ्वी का समस्त सोना मुट्ठी भर बालू के सदृश है। जो इस धरती पर सोना बहुत कीमती वस्तु है, प्रभु के सामने वह मिट्टी या बालू के सदृश है। क्योंकि हम जानते हैं ईश्वर द्वारा प्रदत्त जो कीमती चीज है वह है ईश्वर का वरदान जो सुलेमान को दिया गया।
विवेक, ज्ञान और प्रज्ञा। प्यारे भाइयों एवं बहनों, हमारे जीवन में कई ऐसे पल आते हैं, हम हर एक दिन प्रार्थना एवं ऐसे सभा में भाग लेते हैं और हमारी मांग यही होती है हमारे व्यक्तिगत जीवन के लिए, व्यक्तिगत परिवार के लिए, व्यक्तिगत समाज के लिए। हम जो मांगते हैं सिर्फ स्वार्थ के लिए मांगते हैं, इसलिए हमारी मांग कई बार पूरी नहीं होती है। राजा सुलेमान निस्वार्थ भाव से, विनम्र भाव से ईश्वर के सामने अपनी मांग को रखता है और उसकी मांग ना सिर्फ जो मांगा था वो पूरा होता है, बल्कि ईश्वर ने जो वादा नहीं किया था वो भी उन्हें प्रदान करता है। उन्होंने धन दौलत को कुछ नहीं समझा, क्योंकि वह जानता था कि धन दौलत ईश्वर के समक्ष कुछ भी नहीं है। प्यारे भाइयों एवं बहनों, हम अपने मन और हृदय के स्वच्छ दर्पण में ही ईश्वर को देख सकते हैं। हमें मालूम है कि हम ईश्वर को हमारे मन और हृदय रूपी जो दर्पण है वह दर्पण साफ होना चाहिए। यदि साफ नहीं है, उसके अंदर यदि धन दौलत मोह माया जैसी ऐसी बाधाएं आएंगी तो हमारे सामने ईश्वर दिखाई नहीं देंगे। धन दौलत, संसार की मोह माया, ये सभी हमारे मन और हृदय रूपी जो दर्पण है, ईश्वर का दर्शन कराने वाले जो दर्पण है, उसे धुंधला कर देती है। यदि हमारा दर्पण ही धुंधला है तो हम ईश्वर को कैसे देख सकते हैं? यदि हमारा दर्पण धुंधला है तो ईश्वर हमें कैसे देख सकता है? ईश्वर की नजर हमारे ऊपर कैसे रहेगी? हम कैसे ईश्वर के साथ अपना संबंध बनाए रखेंगे? क्योंकि हमारी जो नजर है उसके बीच में जो बाधा है, जो दीवार है, जो धुंधलापन है, वह धन और संसार की मोह माया है। ये मोह माया यदि हमारे जीवन में बनी रहेगी तो हमारे और ईश्वर के बीच का जो रिश्ता है, हमारे और ईश्वर के बीच का जो संपर्क है, वह इस धन के बीच में वो अटक के रह जाएगा, बाधा बनकर रह जाएगा। हाँ प्यारे भाइयों एवं बहनों, ये तभी संभव है जब हम संसार की धन संपत्ति मोह माया को दरकिनार करके हम सिर्फ ईश्वर पर अपना मन लगाएंगे, ईश्वर पर अपना सब कुछ सौंप देंगे, तभी यह यह संभव है। हम एक साथ दो नौका में पैर नहीं रख सकते हैं। ये कहावत ये कहावत बार बार हमारे सामने रखा जाता है। इसीलिए प्रभु का वचन कहता है मत्ती के सुसमाचार अध्याय छह वाक्यांश चौबीस में, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वह एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, वह एक से मिला रहेगा और दूसरे से तुच्छ करेगा। तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। ये प्रभु का वचन साफ साफ हमारे लिए कहा गया है। हम एक साथ धन में और ईश्वर में अपना मन और हृदय नहीं लगा सकते हैं। यदि हमें ईश्वर चाहिए तो धन को दरकिनार करके ईश्वर के उस नाम में पैर रखना है। यदि हमें ईश्वर से वरदान चाहिए तो हमें धन को, धन की लालच को हमें त्याग कर ईश्वर से प्रेम करना है, क्योंकि ये जो संसार है वो हमें ईश्वर का या स्वर्गराज की जो सुख है, स्वर्गराज का जो आनंद है, ये संसारिक धन संपत्ति नहीं दे सकती है। हमें अपने जीवन में जो भी चाहिए वह हमें दिया गया है, भले कम ही मात्रा में मात्रा में क्यों नहीं, ईश्वर हमें दिया है। हमें प्रभु के पीछे चलते रहना है, उनके साथ साथ चलते रहना है। ये नहीं कि हम धन के पीछे भागते जाएं। अभी पूरा संसार को हम देखेंगे, संसार पर नजर डालेंगे तो पूरा संसार में जो मानव है वह सिर्फ धन के पीछे भाग रहा है। कैसे धन कमाएं, बस उसी की लालसा में वह हमेशा लगा रहता है, उसी में वह पड़ा रहता है। यदि उनके पास थोड़ा सा है तो और कमाने की इच्छा होती है, यदि उनके पास सब कुछ है फिर भी वह उससे ज़्यादा पाने की इच्छा करता है और उसकी इच्छा कभी पूरी नहीं होती है।
हमारे आध्यात्मिक और शारीरिक जीवन को हमें सामंजस्य बनाए रखना है। हमारे आध्यात्मिक और शारीरिक जीवन के बीच तालमेल बनाए रखना है। जब तक हमारी आत्मा और परमात्मा के बीच जो संपर्क है वह बना नहीं रहता है, तो हम जो स्वर्गीय सुख यानी अनंत जीवन की कामना करते हैं, इच्छा रखते हैं, तो हमें प्राप्त तभी होगी जब हम धन से या संसार की मोह माया से वंचित होंगे, उसे त्यागेंगे। हमें प्रभु के वचन पर विश्वास करना है। प्रभु का वचन भी हमारे लिए रोटी के समान है। हमारे आध्यात्मिक जीवन का जो भूख है मिटाने वाला प्रभु का वचन ही है। हमारे जीवन की, आध्यात्मिक जीवन की जो प्यास है, उस प्यास को बुझाने वाली एकमात्र साधन प्रभु का वचन ही है। हमारी आध्यात्मिक भूख और प्यास तभी मिटेगी जब हम प्रभु के वचन के अनुसार अपना जीवन बिताएंगे। इसीलिए प्रभु का वचन संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय चार पद संख्या चार में प्रभु का वचन क्या कहता है? मनुष्य केवल रोटी से ही नहीं जीता है, बल्कि ईश्वर के मुख से निकलने वाली हर एक शब्द से जीता है। हमें विश्वास करना है, हमारा जो जीवन है इस धरती पर ना सिर्फ भौतिक यानी शारीरिक संतुष्टि में लगा रहना चाहिए, बल्कि हमें आध्यात्मिक संतुष्टि के लिए भी लालायित रहना चाहिए। इसलिए प्रभु का वचन कहता है, हमारी जो भूख है, हमारी जो प्यास है, वो प्रभु मिटाएंगे। कैसे मिटाएंगे? जब हम प्रभु के साथ अपना समय बिताएंगे, प्रभु के वचन के अनुसार अपना जीवन जिएंगे, प्रभु के वचन को अपना अपना भोजन मानेंगे, प्रभु के वचन को अपना जल मानेंगे, तभी हमारी जो शारीरिक भूख एवं आध्यात्मिक भूख मिटेगी, दूर होगी। और तब हम ईश्वर के बीच, ईश्वर और हमारे बीच का जो रिश्ता है बनाए रखेंगे, तभी हमें अनंत जीवन का सुख प्राप्त होगा। यदि हम अनंत जीवन पाना चाहते हैं तो प्यारे भाइयों एवं बहनों, हमें सिर्फ उसी बात पर टिके रहना है जहां प्रभु कहते हैं, मनुष्य केवल रोटी से ही नहीं बल्कि ईश्वर के मुख से निकलने वाली हर एक शब्द से जीता है।
आइए इन वचनों पर मनन करते हुए हम प्रार्थना करें कि ईश्वर जो हमारे जीवन को चलाने वाला है, सब कुछ को देने वाला ईश्वर है, वह हमें हर तरह से संपन्न करे, हमारे शारीरिक आध्यात्मिक भूख अपनी इच्छानुसार हमें दे दे और पूरा करे। आइए हम थोड़ी देर मौन होकर हम प्रार्थना करें कि ईश्वर जो वचन आज हमें दिया है उस वचन के अनुसार अपना जीवन को जी सकें, बिता सकें और ईश्वर में ही अपना भरोसा रख सकें। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।